साथियों नमस्कार। आज का यह कार्यक्रम हिंदी की पाठ्यपुस्तक में शामिल पाठ पर आधारित होगा। इस कार्यक्रम में आज हम कवि अज्ञेय पर चर्चा करेंगे और उनकी दो कविताएँ, यह दीप अकेला और मैंने देखा एक बूंद पर चर्चा करेंगे। आइए सबसे पहले हम अज्ञेय के बारे में कुछ जानकारी हासिल कर लें। अज्ञेय का पूरा नाम सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय है। अज्ञेय उत्तर प्रदेश के कुशीनगर जिले में पैदा हुए थे। प्रारंभिक शिक्षा उनकी संस्कृत और अंग्रेजी में हुई। उनका बचपन लखनऊ, श्रीनगर और जम्मू में बीता। हिंदी उन्होंने बहुत बाद में सीखा। उनकी रुचि विज्ञान में थी, इसलिए बीएससी करने के बाद एमए अंग्रेजी में उन्होंने दाखिला लिया। अज्ञेय क्रांतिकारी आंदोलनों से जुड़े रहे। चार साल तक उन्होंने जेल में बिताए और दो साल नज़रबंद रहे। इस चक्कर में या इसके कारण उनका बाकी अध्ययन या आगे का अध्ययन रुका रहा। वे जयपुर यूनिवर्सिटी में अध्यापन भी किए हैं। उन्होंने कई सारी नौकरियाँ की और छोड़ी। अज्ञेय मूलतः पत्रकार थे। दिनमान, सैनिक, विशाल भारत, प्रतीक, नया प्रतीक आदि पत्रिकाओं का संपादन भी किया था। अज्ञेय साहित्यिक अभिरुचि के व्यक्ति थे। साहित्य की अनेक विधाओं में उन्होंने रचना किया है। कहानी, निबंध, यात्रा वृत्तांत, आलोचना आदि में उन्हें महारत हासिल थी, किंतु कवि के रूप में उनकी विशिष्ट पहचान है। अज्ञेय प्रयोगवादी कवि थे। उन्हें कलावादी कवि भी कहा जा कहा जाता है। अज्ञेय साहित्य में नई अंतर्वस्तु की शुरुआत करने वाले हैं। उनमें नया अर्थ और अनुषंग भरने वाले हैं। अज्ञेय प्रयोगवादी कवि के सफल प्रवर्तक माने जाते हैं। अज्ञेय ने तार सप्तक की परंपरा की शुरुआत की थी। तार सप्तक जो 1943 में प्रकाशित हुआ था, उसके संपादक अज्ञेय ही थे।
दूसरा सप्तक, तीसरा सप्तक भी उन्हीं के संपादन में निकला था। उनकी प्रारंभिक शिक्षा अंग्रेजी और संस्कृत में हुई। हिंदी उन्होंने बाद में सीखा। उनकी रुचि विज्ञान विषय में थी। विज्ञान से बीएससी करने के बाद अंग्रेजी विषय में उन्होंने एमए किया। क्रांतिकारी आंदोलनों से जुड़ने के बाद उनकी शिक्षा बाधित हुई। चार साल तक वह जेल में रहे और दो साल नज़रबंद। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय मूलतः कवि थे। कवि के रूप में उनकी विशिष्ट पहचान है। प्रयोगवादी कवि के प्रमुख हस्ताक्षर थे। अज्ञेय ने देश विदेश की अनेक यात्राएँ की। वे जयपुर विश्वविद्यालय में प्राध्यापक भी रहे। उन्होंने अनेक नौकरियाँ की और छोड़ी। क्रांतिकारी आंदोलनों में भाग लेने के उपरांत उनकी शिक्षा दीक्षा का कार्यक्रम पूरा न हो सका, किंतु अज्ञेय मूलतः कवि होने के नाते, प्रयोगवादी कविता के प्रमुख हस्ताक्षर होने के नाते उन्होंने अपनी भूमिका को बड़े व्यापक स्तर पर निभाया। तार सप्तक की परंपरा की शुरुआत करने वाले प्रमुख कवि अज्ञेय ही थे। तार सप्तक जिनमें सात कवियों की रचनाएँ संकलित होती थीं। दूसरा और तीसरा सप्तक जो क्रमशः उन्नीस सौ इक्यावन और उनसठ में प्रकाशित हुआ, उसके संपादक भी यही थे। अज्ञेय पत्रकार भी थे। दिनमान, विशाल भारत, सैनिक, प्रतीक, नया प्रतीक आदि पत्र पत्रिकाओं का संपादन भी उन्होंने किया। वो साहित्य में नई अंतर्वस्तु को लाने वाले प्रमुख कवि हैं। आज़ादी के बाद की कविता पर उनका विशेष प्रभाव है। अज्ञेय साहित्य के, नए साहित्य के प्रारंभकर्ता माने जाते हैं। अज्ञेय मानव मन के अंतर्द्वंद्वों के कवि हैं। उनकी कविता में व्यक्ति की स्वतंत्रता का आग्रह है तो बौद्धिकता का विस्तार भी। शब्दों को नया अर्थ देते हुए उन्होंने हिंदी काव्य भाषा का विकास किया। उन्होंने हिंदी साहित्य में नई अंतर्वस्तु के साथ नए साहित्य का नेतृत्व और उसे नया संस्कार दिया है। अनेक पुरस्कारों, सम्मानों से उन्हें नवाजा गया है। उनके बारे में जितनी भी बात की जाए वह कम है।
आइए अब अज्ञेय की कविता पर चर्चा करें। अज्ञेय की कविता पर चर्चा करने के लिए हमारे बीच विषय विशेषज्ञ के रूप में उपस्थित हैं प्रोफेसर नामवर सिंह। प्रोफेसर नामवर सिंह जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के प्रोफेसर रहे हैं। 40 वर्षों तक अध्ययन अध्यापन का बृहद अनुभव रहा है। NCERT के प्रारंभ से ही पाठ्यपुस्तक निर्माण की प्रक्रिया से जुड़े रहे हैं। विद्यालयी स्तर पर और विश्वविद्यालयी स्तर पर, दोनों स्तर पर प्रोफेसर नामवर सिंह की विशेषज्ञता जग जाहिर है।
आज हम हिंदी के सुप्रसिद्ध कवि सच्चिदानंद वात्स्यायन अज्ञेय की कविता पढ़ेंगे। ये कविता यह दीप अकेला, ये कविता लगभग उन्नीस सौ बावन की है, जब अज्ञेय की उम्र 40 साल से कुछ ऊपर ही रही होगी। अर्थात जब कवि परिपक्व और प्रौढ़ हो गया था, उस समय ये कविता लिखी है। कविता दीप के बारे में है, लेकिन एक तरह से ये आत्मकथ्य भी है। स्वयं कवि अपना परिचय दीपक के माध्यम से देता है। इस कविता के छंद को समझने के लिए एक बार अच्छी तरह से पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तुक नहीं है, लेकिन कविता में एक अंतर्निहित लय है। यह दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो। ये जन है गाता गीत जिन्हें फिर और कौन गाएगा, पंडुब्बा ये मोती सच्चे फिर कौन कृति लाएगा। ये समिधा ऐसी आग हठीला बिरला सुलगाएगा। ये अद्वितीय, यह मेरा, यह मैं स्वयं विसर्जित, यह दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो। ये मधु है स्वयं काल की मौना का युग संचय। ये गोरस जीवन कामधेनु का धेनु का अमृतपूत पथ पय।
यह अंकुर फोड़ धरा को रवि को तकता निर्भय, ये प्रकृत स्वयंभू ब्रह्म अयुत इसको भी शक्ति को दे दो। ये दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता पर इसको भी पंक्ति को दे दो। यह वह विश्वास नहीं जो अपनी लघुता में भी कांपा, वह पीड़ा जिसकी गहराई को स्वयं उसी ने नापा। कुत्सा अपमान अवज्ञा के धुंधुआते कड़ुए तम में ये सदा द्रवित चिर जागरूक अनुरक्त नेत्र उल्लंब बाहु यह चिरखंड अपनापा। जिज्ञासु प्रबुद्ध सदा श्रद्धामय इसको भक्ति को दे दो। ये दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता पर इसको भी पंक्ति को दे दो। ये मुक्त छंद में लिखी हुई कविता की जो लय है उस लय की ओर ध्यान जाना चाहिए। और पूरी कविता यह दीप स्वयं कवि है, कोई दूसरा नहीं है। ये कविता एक प्रकार से आत्म अज्ञेय की आत्मकथा भी है। और उस आत्मकथा के बारे में सब कुछ कहने के बाद ये कहते हैं कि ये भले ही इसकी अपनी अलग पहचान हो, अस्मिता हो, फिर भी इसे पंक्ति को दे दो। पंक्ति माने समाज का प्रतीक है। पंक्ति को कह सकते हैं कि अकेले ये न रहे, बल्कि एक जो लाइन लगी हुई है, आप कह सकते हैं कि ये असंपृक्त नहीं है, बल्कि अपना विशिष्ट व्यक्तित्व रखते हुए भी यह उस कतार में शामिल होने को उन्मुख है। अब आप देखें कि इस कविता में पंक्ति महत्वपूर्ण है, क्योंकि अकेला है लेकिन ये अकेले नहीं रहना चाहता, अपनी पहचान को समष्टि में समाविष्ट करना चाहता है। अब जो विशेषण गिनाए गए हैं, ये जन क्या है? एक पंडुब्बा है। पंडुब्बा क्या करता है? जो समुद्र के गहरे डूब करके मोती ले आता है। यह समाज समाज में, दुनिया में गहराई में जा कर के दुनिया की जो बहुमूल्य चीज़ें हैं उसे ले आकर के समाज को देता है।
यह एक प्रकार की समिधा है, समिधा जो यज्ञ में जलाई जाती है। और ये समिधा जलाने वाला है, ये अद्वितीय है, ये मेरा है और स्वयं को विसर्जित करने वाला यह दीप है। इसलिए ये एक जलती हुई समिधा के समान है। यही नहीं, बल्कि ये मधु है, गोरस है, अंकुर है। मधु, गोरस, अंकुर, अर्थात ये रूखा सूखा नहीं है, बल्कि शहद की तरह से है। ये मधु है स्वयं काल की मौना का युग संचय, जो काल की मधुमक्खी है, युगों से जिस मधु को संचित करती है वो स्वयं मधु है। यह ये वो गोरस है, दूध जिसको कहते हैं, वो जीव जीवन कामधेनु का अमृत पूत पय है। ये वो गोरस है जो जीवन की कामधेनु है, प्रसिद्ध देवताओं की गाय, उसके अमृत पूत अमृत के समान पवित्र ये दूध के समान है। ये अंकुर है, सामान्य अंकुर नहीं, बल्कि धारा को फोड़कर रवि की ओर, सूर्य की ओर ताकने वाला अंकुर है। ये मामूली अंकुर नहीं है, बल्कि धारा को फोड़ करके निकला हुआ और सूर्य की ओर निर्भीक भाव से ताकता रहता है। यह इतने विशेषण दिए हैं। ये प्रकृति है, प्रकृति के समान स्वभाव रखने वाला स्वयंभू है। इसको किसी ने उत्पन्न नहीं किया है, बल्कि अपने आप उत्पन्न हुआ है। ये ब्रह्म है। ये अयुत शब्द हिंदी में संभवतः अज्ञेय ने पहली बार प्रयोग किया है, मैंने तो देखा नहीं। अयुत शब्द बड़ा अर्थगर्भ है और अयुत के अर्थ होते हैं असंपृक्त रहना। अयुत जो असंपृक्त हो। अज्ञेय स्वभाव से भी बहुत समाज में घुल मिल जाने वाले आदमी नहीं थे, बल्कि अलग थलग रहने वाले व्यक्ति थे। इसलिए स्वयं अपनी वे विशेषता उन्होंने यहाँ व्यक्त की है कि ये अयुत है, इसको भी ऐसे आदमी को भी चाहो तो इसे भी अलग न रहने दो, इसे उससे भी बड़ी जो शक्ति है उसको समर्पित कर दो। अंत में इस कविता का समाहार होता है। यह यानी स्वयं कवि अपने लेकर अब मैं, यह वह विश्वास है नहीं जो अपनी लघुता में भी कांपा।
छोटा होते हुए भी यह ऐसा विश्वास है जो थोड़ी देर के लिए कमजोरी में हिला नहीं, हिला डुला नहीं, अकंपित रहा। ये पीड़ा है। अज्ञेय अक्सर अपने दुख की, दुख सबको मांझता है, उनकी प्रसिद्ध कविता है, इसलिए अपनी पीड़ा का जिक्र वे अवश्य करते हैं। वह पीड़ा जिसकी गहराई को स्वयं उसी ने नापा, ऐसी ये अभूतपूर्व पीड़ा है। अज्ञेय अपनी पीड़ा का जिक्र करते हैं जिसकी गहराई को नापने वाला कोई दूसरा नहीं है। अगर कोई नाप सकता उस गहराई को तो स्वयं कवि ही नाप सकता है, अन्यथा दूसरा कोई उस गहराई को नहीं नाप सकता। इतनी गहरी पीड़ा है वह। यही नहीं बल्कि साहित्यिक जीवन में अज्ञेय को बहुत विरोध का सामना करना पड़ा, आलोचनाओं का सामना करना पड़ा, निंदा का भी सामना करना पड़ा है, जैसे निराला को करना पड़ा था। तो लिखते हैं कि कुत्सा, गालियां, अपमान, अवज्ञा, उपेक्षा जिसको कहते हैं, के धुधुआते कड़वे तम में, ये जीवन में जो कुत्सा, अपमान और उपेक्षा का जो कड़वा धुआं चारों तरफ तम था, अंधकार था, उसमें मैं यह वो दीप है जो सदा द्रवित रहा है, चिर जागरूक रहा है और अनुरक्त प्रेम से लाल आंखों वाला था, राग से रंजित था, प्रेम उसकी आंखों से छलकता था। तो ये स्रवा, ये आंखें गीली भी होती थी, सदा सदा द्रवित रहती थी, चिर जागरूक रहती थी, हमेशा जागृत रहती थी। हर घड़ी में ये आंख कभी छिपी नहीं, बल्कि अपलक दुख हो, सुख हो, कड़वा, सुंदर हो, असुंदर हो, सबको इस तरह से अनिमेष नेत्रों से देखता रहा है। अनुरक्त नेत्र इसके थे, आंखों से प्रेम प्रकट होता था। अनुरक्त के दोनों अर्थ हैं, श्लेष हैं, लाल आंखें भी होता है और प्रेम भरी आंखें भी होता है। उल्लंब बाहु, और जिसकी बाहें उल्लंब है, उठी हुई बातें बाहें हैं, नीचे गिरी हुई बाहें नहीं बल्कि बाहें दोनों उठाए हुए दुनिया को ललकारता हुआ जो आदमी होता है, उसका वर्णन किया गया है। वह चिराखंड अपनापा, और ये अपनापा उसका अपनापन सब में आत्मीयता दिखाई दिखाई पड़ती है। इसको भी जिज्ञासु, प्रबुद्ध, सदा श्रद्धामय है, यह सतत जिज्ञासु है, प्रबुद्ध है, जागरूक है, सबके प्रति श्रद्धा रखने वाला है। इसको भी भक्ति को दे दो।
यह दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्भ भरा मदमाता मत, पर इसको भी पंक्ति को दे दो। अज्ञेय की ये कविता अपने व्यक्ति का परिचय तो है ही, इसमें वो स्वाभिमान है, व्यक्तिवाद भी आप कह सकते हैं उसको। कुछ लोगों को इसमें अहंकार की गूंज भी सुनाई पड़ सकती है, लेकिन बावजूद इसके कवि ने अपने व्यक्तित्व, साहित्यिक व्यक्तित्व का, कवि व्यक्तित्व का जो परिचय दिया है, वो हिंदी में अपनी पहचान अलग है और आज तक वो पहचान दुनिया के सामने विख्यात है, प्रसिद्ध है।
अभी आप लोगों ने यह दीप अकेला कविता पर प्रोफेसर नामवर सिंह के विचार सुने। प्रोफेसर नामवर सिंह के विचार सुनने के बाद कविता को कैसे पढ़ा जाए, कविता को कैसे समझा जाए, कविता की कैसे सराहना की जाए, इन सारे बिंदुओं पर आपकी समस्याएँ हल हो गई होंगी। अज्ञेय की दूसरी कविता है मैंने देखा एक बूंद। मैंने देखा एक बूंद पर बातचीत करने के लिए, चर्चा करने के लिए हमारे बीच विषय विशेषज्ञ के रूप में प्रोफेसर नामवर सिंह उपस्थित हैं। प्रोफेसर नामवर सिंह से आप लोगों ने अज्ञेय की पहली कविता अर्थात यह दीप अकेला पर आप लोगों ने सुना है। दूसरी कविता उनके व्यक्तित्व, अज्ञेय के व्यक्तित्व और उनके चिंतन के विस्तार से जुड़ी हुई है। आइए सुनते हैं दूसरी कविता पर प्रोफेसर नामवर सिंह के विचार।
अज्ञेय की दूसरी कविता है मैंने देखा एक बूंद। ये छोटी कविता है। जापान में जिसे हाइकू कहते हैं, ये कविता कभी चार पंक्तियों की होती है, कभी छह की होती है, कभी-कभी आठ की होती है, इससे बड़ी कविता होती नहीं। अज्ञेय जापान भी गए थे और जापान के, के काव्य संसार से उनका परिचय भी हुआ था। कुछ जापानी हाइकू का अनुवाद भी उन्होंने किया था। उस रंग में मैंने देखा एक बूंद। बूंद पर कई लोगों ने हिंदी में कविताएँ लिखी हैं, लेकिन वहाँ बूंदाबांदी बहुत ज़्यादा है। अकेले एक बूंद की क्या अस्मिता होती है, इस कविता को देखें। ये भी तुक नहीं है, लेकिन लय है। मैंने देखा एक बूंद सहसा उछली सागर के झाग से, रंग गई क्षण भर ढलते सूरज की आग से, मुझको दिख गया सोने विराट के सम्मुख हर आलोक छुआ अपनापन है उन्मोचन नश्वरता के दाग से। अब आप देखें, ये पूरी कविता फिर इसमें बल्कि तुक का भी निर्वाह किया गया है, लय तो है ही। एक बूंद पर कौन सी वो बूंद है जो सागर के समुद्र के झाग से जब हवा चलती है, लहरें आती है, तो झाग से एक बूंद उछलती है। उस उछली हुई बूंद के बारे में लिखी गई कविता। मैं नहीं जानता कि हिंदी में बूंद पर बहुत सी कविताएं लिखी हुई हैं, लेकिन समुद्र के झाग से उछली हुई एक बूंद हो, उसके बारे में हिंदी में मैंने किसी और की लिखी हुई कविता नहीं देखी। अब ये कैसी बूंद है? उस बूंद के जैसे ही उछली वो, तो वह सूरज के झाग से लाल हो गई। सूरज की रोशनी पड़ी और सहसा वो पानी की बूंद में लगा जैसे ये आग की लुत्ती हो। रंग गई क्षण भर ढलते सूरज की आग से, उगते हुए सूरज नहीं, ढलते हुए सूरज की आग से जैसे वो रोशनी से, वो गर्मी भी संभवतः उसमें आई हो, लेकिन रोशनी से झलकी वो। अब इस छोटी सी चीज़ के बारे में अज्ञेय क्या कल्पना करते हैं? कहते हैं, एक दर्शन उसमें सूझ पड़ता है। सूने विराट के सम्मुख हर आलोक छुआ अपनापन है उन्मोचन नश्वरता के दाग से। ये नश्वरता का जो दाग है, क्योंकि जीवन तो नश्वर है, हर प्राणी क्षणभंगुर है, जीवन हमारा नष्ट होने वाला है, हम अमरावती खा के तो आए नहीं हैं। तो जो हर मनुष्य के जीवन में जो मरण धर्मा है, उसमें एक दाग लगा हुआ है, और वो ये कि वो नश्वर है, वो अमर होकर के नहीं आए। देवता केवल अमर होते हैं, मनुष्य तो नश्वर है। इस नश्वरता के बोध से, और हर समय रहता है कि हम तो मरण धर्मा है, किसी दिन चले जाएंगे, किसी दिन आंख बंद हो जाएगी। इस नश्वरता से उबरे कैसे आदमी? देवता अमर होते हैं, मनुष्य तो मरण धर्मा है। लेकिन इस बोध से मनुष्य जो चिंतित रहता है, दुखी रहता है, तो कह रहे हैं कि ये पूरा दृश्य जो हमारे सामने आया है, वह आलोक छुआ छुआ अपनापन अपनापन और कोई होता तो इतना ही लिखता है। वो कैसा है अपनापन? वो आलोक को छुए हुए अपनापन है, क्योंकि रोशनी दिखाई पड़ती है ना, जहाँ आलोक छू दे उसमें रोशनी भी है। आलोक छुआ अपनापन है। हिंदी में पहली बार किसी ने अपनापन के लिए आलोक छुआ जैसा विशेषण इस्तेमाल किया हो। और ये किसके सामने? विराट के सम्मुख। ब्रह्मांड जो है, उस ब्रह्मांड के जो विराट सत्ता है, परासत्ता है, ईश्वरीय सत्ता भी आप कह सकते हैं, उस सत्ता के सामने और ये सारी चीज़ें, वह जो सागर के एक छोटी सी बूंद उछली थी, उस बूंद को के सारे विशेषण दिखाई पड़ते हैं। ये बूंद और कोई नहीं है, कवि स्वयं है। एक व्यक्ति के रूप में भले ही वो नाचीज हों, मरण धर्मा हो, लेकिन जैसे ही विराट के सम्मुख आदमी जाता है तो अपना वो लघु रूप वो जैसे भूल जाता है, समाप्त हो जाता है। कविता को एक बार फिर देखें। मैंने देखा एक बूंद सहसा उछली। बूंद पर बहुत लोगों ने पानी लिखी, कविताएं लिखी हुई। बूंद बूंद रिश्ता है, बरसता है, वर्षा की बूंद होती है, बूंदाबांदी होती है। लेकिन उस एक बूंद को अज्ञेय ने जैसे अमर कर दिया हो, शाश्वत बना दिया हो। एक बूंद उछली सागर के झाग से, रंग गई क्षण भर ढलते सूरज के आग से, की आग से। मुझको दिख गया सोने विराट के सम्मुख, हर आलोक छुआ अपनापन है उन्मोचन। ये कविता दरअसल उन्मोचन पर है। शीर्षक इसका ये नहीं है, लेकिन उन्मोचन होता मुक्ति, इसलिए अपनी लघुता से भी हम मुक्त होते हैं। आप क्षणभंगुर जीवन अवश्य है, लेकिन इस क्षणभंग क्षणभंगुरता में भी मुक्ति का एक संदेश जुड़ा हुआ है। अज्ञेय का ये हाइकू, हिंदी में हाइकू लिखने की परंपरा अज्ञेय ने ही कायम की, और ये अनूठा हाइकू है जो उन्नीस सौ अट्ठावन के आसपास उन्होंने लिखा था। और मैं समझता हूँ कि हिंदी में हाइकू की शैली में लिखी हुई कविताओं का शुभारंभ अज्ञेय ने ही किया है। और इसमें जो चमत्कार है, जिसे कहें कि तुलसीदास ने कहा है कि अर्थ अमित अति आखर थोड़े, अक्षर कम है लेकिन अर्थ जो है वो अमित है। महाकवि तुलसीदास के ये का ये कथन अगर सार्थक होता है कहीं तो अज्ञेय की इस कविता में सार्थक होता है, जहाँ आखर थोड़े हैं लेकिन अर्थ अमित हैं। कई तरह से इस कविता की व्याख्या की जा सकती है। ये कविता उस ये स्वयं अपने एक अनुभव के बारे में लिख रहे हैं, ये अपने व्यक्ति के बारे में नहीं है, बल्कि ये लघुता का यशोगान है। समाज में जो अपने को जो छोटे दूसरों द्वारा समझे जाते हैं, उन छोटों में भी कहीं न कहीं एक प्रकार की महानता, एक प्रकार की का बड़प्पन छिपा रहता है। लघुता का ये गौरवगान है। और अज्ञेय इस दृष्टि से महत्वपूर्ण है कि वे व्यक्तिवादी होते हुए भी उस व्यक्ति की गरिमा और उस व्यक्ति की महत्ता जो उसके अंदर छिपी रहती है, उसको कविता के द्वारा व्यक्त करने की कोशिश करते हैं।
प्रोफेसर नामवर सिंह ने अज्ञेय की कविता पर मैंने देखा एक बूंद पर जो विचार रखे हैं, उसमें क्षण की महत्ता, क्षण की सार्थकता के माध्यम से अज्ञेय को आपने समझा होगा। उनके कविता के मर्म को आपने समझा होगा। कविता में निहित व्यंजना, संदेश को आपने समझा होगा। आपने कविता को पढ़ने का ढंग, समझने का तरीका और उसको कैसे उसकी सराहना की जाए आदि बिंदुओं को भी समझा होगा।